हिंदू भी भगवान का पूजा करते हैं, जीव बलिदान करते हैं, बलिदान करके खा जाते हैं। साहेब कबीर कहे, दोनों जने रहिया बिगारी हो संतो, दोनों जने रहिया बिगारी। नदिया किनारे गैया मर गए, मछली नोच के खाई। नदिया किनारे गैया मर गए, मछली नोच के खाई। सो मछली को हिंदुआ खाए, कहाँ मारहल हिंदुआई हो संतो, ई दोनों जने रहिया बिगारी। नदिया किनारे सुगर मर गए, मछली नोच के खाई। सो मछली को तुरका खाए, कहाँ मारहल तुरकाई हो संतो, दोनों जने रहिया बिगारी। ब्राह्मण पहिने मोट जनौआ, ब्राह्मणी को क्या पहनाई। देखिए इनका पंडित जी का जरा देख लीजिए होशियारी। हम लोगों के गले में कंठी माला है तो माता बहनों के गले में भी कंठी माला है, लेकिन पंडित जी अपने पंडित हो गए, अपने ब्राह्मण बन गए और पत्नी को शूद्र छोड़ दिया। इसको जनऊ नहीं करवाया। अगर जनऊ पहनने से कोई ब्राह्मण हो तो पंडित जी के पत्नी के पास जनऊ नहीं है और वो शूद्र रह गई है। साहेब कबीर कहते हैं, ब्राह्मण पहिने मोट जनौआ, ब्राह्मणी को क्या पहनाई। जन्म जन्म के सुदरी पर से तू पारे क्यों खाई हो संतो, ई दोनों जने रहिया बिगारी। तुरकाया पे सुनत करावे, तुरकिनिया को क्या करवाई। मौलवी साहेब, अल्लाह सुन्नत नहीं किया, भगवान सुन्नत नहीं किया, वो यहां आकर के विकृति पैदा की गई है। यहां की शैतानी है कि यहां आके सुन्नत करा के अब मुसलमान बनाया गया, मुसलमान हो गए। अल्लाह सब कुछ बनाया, फिर आंखें बढ़ा रहा है, देख लीजिए तमाशा। बंधुओं, सुन्नत करा के मुसलमान बना दिया गया, अल्लाह नहीं किया। मैं एक बार नेपाल में गया एक कार्यक्रम में, गांव का नाम है बिरता, वो रौतहट जिला में पड़ता है। वहां हिंदू बहुत अल्पसंख्यक हैं, दो चार घर तेली है साव जी, दो चार घर ततमा और दो चार पांच घर रविदास, पूरा गांव मुसलमान है। सारे मुसलमान लोग आके पंडाल में बैठ गए। मैं प्रवचन के क्रम में उनसे पूछा कि पूरे ब्रह्मांड की रचना किसने किया? यह धरती, आसमान, हवा, पानी, आग, सूर्य, चंद्रमा, तारा कौन बनाया? सारे मानव, पशु, पक्षी, कीड़ा मकोड़ा को कौन बनाया? यह नदी, समुद्र, पर्वत, पहाड़ को कौन बनाया? ये वनस्पति, पेड़ पौधा को किसने बनाया? तो एक मौलवी उठा, कहा कि अल्लाह ने बनाया। मैंने कहा कि ठीक है, अल्लाह ने पूरे ब्रह्मांड को रच दिया। अच्छा एक बात बताइए मौलवी साहब, अल्लाह जो पूरा दुनिया बनाया वो सही सही बना दिया कि इसमें कुछ अल्लाह से भूल हुई, कुछ गड़बड़ी है? कहा कुछ गड़बड़ी नहीं है, बिल्कुल चुस्त दुरुस्त अल्लाह ने बना दिया। मैंने कहा हमको तो लगता है कि अल्लाह से बनाने के समय गड़बड़ी हुई और भूल हो गई। कहा क्या भूल हुआ? कहा मैंने कहा अल्लाह सब कुछ बनाया, अब उसके पास औजार नहीं था कि क्या हुआ, सुन्नत नहीं कर दिया जो यहाँ के लोग करते हैं आकर के, बिगड़ गया हमरा पर। कहा कि बाबाजी सनका हुआ है, हम सनकल हैं, अल्लाह सब कुछ बना दिया और सुन्नत करने का औजार नहीं था उसके पास। भगवान ब्रह्मा जी सब कुछ सृष्टि कर दिया और टीकी रोपने का छुट्टी नहीं था भगवान के पास जो यहाँ के टीकी रोप लिया गया। कहीं भजन नहीं हो रही है और कहीं भक्ति नहीं हो रही है, केवल राग द्वेष में हिंदू मुसलमान और सिख ईसाई चारों के चारों जल रहे हैं, भेद लगा लगा करके चारों के चारों शैतानी पर उतरे हुए हैं। इंसानियत खत्म हो चुका है।
सारे लोग मांस खाते हैं, हिंदू भी मांस खा रहा है, मुसलमान भी खा रहा है, सिख भी खा रहा है, ईसाई भी खा रहा है, मछली खा रहा है, दारू पी रहा है, बीड़ी पी रहा है, सिगरेट पी रहा है, गांजा पी रहा है, भांग पी रहा है, तारी पी रहा है, दारू पी रहा है, चोरी कर रहा है, दलाली कर रहा है, घुसखोरी कर रहा है, डकैती कर रहा है, दूध में पानी मिला रहा है, आटा में चोकर, घी में डलडा, चावल में कंकड़ मिला रहे हैं। सब के सब शैतानी पर उतरे हैं और सब कहते हैं, मुसलमान भी कहता है, अभी देख लीजिए रोजा रखा है, दिन भर अन्न पानी नहीं खाते हैं मौलवी साहेब, और ज्यों सूर्यास्त हो तो क्या क्या करते हैं साहब कबीर कहे, दिन में रखते हो रोजा, रात हनत हो गाय, यह खून वह बंदगी, कसकर खुश खुदा है। खुदा कैसे खुश होगा? दिन भर अन्न नहीं खाते हो, पानी नहीं पीते हो, और ज्यों सूर्यास्त हुआ तो कोई मुर्गी काटते हो, कोई बकरी काटते हो, कोई गाय काटते हो, कोई भैंस काटते हो, कोई ऊंट काटते हो, कोई दुम्मा काटते हो। एक तरफ खून की नदी बहाते हो और दूसरे तरफ इबादत करते हो, वो अल्लाह कैसे खुश होगा? दिन में रखते हो रोजा, रात हनत हो गाय, यह खून वह बंदगी, कसकर खुश खुदा है। खुदा कैसे खुश होगा? नहीं। अगर इस्लाम धर्म सही है और अल्लाह सही है तो सारे मुसलमान को, सारे हिंदू का सर्वनाश हो जाना चाहिए था, चूंकि एक भी हिंदू अल्लाह के नाम पर रोजा नहीं रखा है और ईद नहीं करेगा और कुर्बानी नहीं करेगा। अगर इस्लाम धर्म सही है तो सारे हिंदू को सर्वनाश हो जाना चाहिए। ना अगर हिंदू धर्म सही है, हिंदू के देवी देवता काली दुर्गा रामकृष्ण सही है, हिंदू का रामनवमी बसंत पंचमी महाशिवरात्रि छठ चकचंदा अगर सही है तो सारे मुसलमान का सर्वनाश हो जाना चाहिए, क्योंकि एक भी मुसलमान देवी दुर्गा का पूजा नहीं करता है। अगर अगर हिंदू का मुसलमान का देवी देवता अगर सही नहीं है, अगर सिख का सही है तो हिंदू मुसलमान का नाश हो जाना चाहिए। अगर ईसाई का देवता सही है ईसा मसीह, तो हिंदू मुसलमान और सिख तीनों का नाश होना चाहिए। कहीं सच्चाई नहीं दिखाई दे रही है और हम सारे लोग झूठे पूजा और झूठे अर्चना और झूठे जाप में लगे हुए हैं। सच्चाई कहीं दिखाई नहीं दे रहा है।
किसी से किसी का मतलब नहीं है। साहेब कबीर कहे, तुर्का आपे सुनत करावे, तुर्किनिया को क्या करवाई, आ जन्म जन्म नापाक तुर्किनिया वा के हाथ के खाई हो संतो, दोनों जने रहिया बिगाड़ी। हिंदू के दया मिहर तुर्कन के दोनों घट से त्यागी, वह हलाल वह झटका मारे, आग दोनों घर लागी हो संतो, दोनों जने रहिया बिगाड़ी। न हिंदू के दिल में दया है, और दया का उर्दू लफ्ज बना है मेहरबानगी, न मुसलमानों के दिल में मेहरबानगी है। फर्क क्या है? हिंदू मुसलमान उसी बकरी के बच्चा को पटक करके चित कर देता है और चित करके नीचे से छुरा भिराता है, नीचे से गला रेता है। आ हिंदू काली दुर्गा के मंदिर पर जाके और ऊपर से तलवार चला के आ बकरी के बच्चा के गर्दन को ऊपर से काटा जा रहा है। फर्क यही है, मुसलमान नीचे से और हिंदू ऊपर से। साहब कबीर ने कहा चंडाल तो दोनों है, कसाई तो दोनों है, भजन कौन कर रहा है और भक्ति करने वाला कौन है? कौन भक्ति कर रहा है, कौन भजन कर रहा है? सारे लोग ईर्ष्या द्वेष में, राग द्वेष में बेकल है, किसी का मार्ग सही दिखाई नहीं देता है। साहेब कबीर ने कहा, पक्षा पक्षी के कारण सब जग रहा भुलान, निष्पक्ष होके जो भजे सो ही संत सुजान। अगर आप रामायण महाभारत गीता सुख सागर पढ़िए तो हिंदू के देवी देवता की चर्चा है। भगवान राम कृष्ण, राजा दशरथ, राजा जनक, ब्रह्मा विष्णु महेश और राजा विक्रमादित्य या दशरथ या जनक या दुर्वासा ऋषि या वशिष्ठ मुनि या वाल्मीकि जी या विश्वामित्र की चर्चा है। अब मुसलमान के कुरान को पढ़ा जाए तो अल्लाह मोहम्मद की चर्चा है। सिख के गुरु ग्रंथ को पढ़ा जाए तो गुरु नानक, गुरु गोविंद सिंह, गुरु रामदास, गुरु तेग बहादुर की चर्चा है। और ईसाई के बाइबिल को पढ़ा जाए तो उसमें ईसा मसीह की चर्चा है। तरेगा कौन? मुक्ति किसकी होगी? कल्याण किसका होगा? ये सारे शैतानी के धंधा मानव चला रहा है। इंसान बन के इंसान बन के तो वो गाय जी रही है, इंसान बन के भैंस जी रही है, इंसान बन के हाथी जी रहा है, इंसान बन के घोड़ा जी रहा है, इंसान बन के ऊंट जी रहा है, इंसान बन के गधा जी रहा है, इंसान बन के बकरी जी रही है, इंसान बन के भेड़ी जी रही है, इंसान बन के वो सुग्गा जी रहा है, इंसान बन के वो हंस जी रहा है, इंसान बन के वो गिद्ध जी रहा है, इंसान बन के वो बगुला जी रहा है। सारे जीव जंतु इंसान बन के जी रहे हैं इस धरती पर, मनुष्य केवल शैतान बन के जी रहा है। अगर गाय के सामने में, अगर भैंस के सामने में, अगर ऊंट गधा के सामने में एक तरफ घास रख दिया जाए और दूसरे तरफ मांस रख दिया जाए, ये प्राणी क्या खाएंगे? मर जाएंगे, उपवास रख लेंगे, लेकिन मांस नहीं छू सकते हैं। जब खाएंगे तो घास खाएंगे। ये गाय न कभी बैनाथ गई, न जगन्नाथ गई, न केदारनाथ, न हरिहरनाथ, न पशुपतिनाथ, न छठ किया, न चकचंदा किया, न होली किया, न दिवाली किया, न महाविष्णु जग, न महारुद्र जग, न सतचंडी जग किया, लेकिन आज तक अपने इंसानियत पर यह गाय अडिग है और आज तक घास खा के जी रही है। मांस के धोइन या मछली के धोइन इसके सामने आप रखेंगे, ये सूंघ के हट जाएगी, उसको ग्रहण नहीं कर सकती है। लेकिन आज सर्वश्रेष्ठ जोनी कहे जाने वाले ये मनुष्य, ये पापी, आज अधर्मी मांस भी खा रहा है और मछली भी खा रहा है और बैनाथ धाम भी जा रहा है और सत्यनारायण का व्रत कथा करवा रहा है, काली पूजा कर रहा है, दुर्गा पूजा कर रहा है, छठ हो रहा है, चकचंदा, होली, दिवाली, आ मांस मछली, आ तारी दारू, आ बीड़ी सिगरेट, आ शिखर पराग, आ गांजा भांग चब चल। बोलिए, इंसान है कि शैतान है? क्या बन के मनुष्य जी रहा है? बाघ है बाघ, मांसाहारी प्राणी, वो भी अपने नेचर पर है, वो भी अपने धर्म पर है, वो भी अपने स्वभाव पर जी रहा है। अगर बाघ के सामने खड़े दूध का तस्मई दिया जाए और बगल में मांस रख दिया जाए, बाघ मर जाएगा, उपवास रख लेगा, लेकिन वो तस्मई नहीं खाएगा, पेड़ा रसगुल्ला नहीं खाएगा। वो जब खाएगा तो मांस खाएगा। बाघ भी अपने प्राकृतिक धर्म पर आज तक जी रहा है।
बाघ भी धर्म पर जी रहा है, बाघ से भी गिरा हुआ प्राणी मनुष्य है जो भगवान के पूजा के फेर में पड़ा हुआ है। बाघ से भी गिरा हुआ मनुष्य का चाल है, मनुष्य का विचार है। मनुष्य क्या नहीं खा रहा है और कौन कुकर्म नहीं कर रहा है, लेकिन ये अपने को धार्मिक कहने में पीछे हटने के लिए, इंसानियत कहने में ये पीछे हटने के लिए मनुष्य तैयार नहीं। बंधुओं, सुग्गा एक पक्षी है, पक्षी वह शुद्ध शाकाहारी होकर जी रहा है। कोई नहीं कह सकता है कि सुग्गा को कीड़ा मकोड़ा खाते देखे, सुग्गा को कोई गंदा चीज खाते देखे, सुग्गा के गले में कोई कंठी नहीं है, सुग्गा कोई सत्संग में नहीं गया, सुग्गा कोई गुरु नहीं किया, लेकिन आज तक शुद्ध शाकाहारी होकर अपने प्राकृतिक नेचर पर जी रहा है। आज तक सुग्गा इंसान बन के जी रहा है, लेकिन मनुष्य कंठी भी बांध लिया, अब मौका मिले तो दलाली मार लेता है, मौका मिला तो घूस खा लेता है, चोरी कर लेता है, डकैती कर लेता है, मौका मिले तो बीड़ी भी पी लेता है, सिगरेट भी पी लेता है, गांजा भी पी लेता है, भांग भी पी लेता है, जर्दा और किमाम भी खा लेता है, शिखर और पराग भी खा लेता है। मनुष्य, मनुष्य का क्या धर्म है, मनुष्य का क्या इंसानियत है, जरा इस पर विचार किया जाए। सौ दो सौ गाय चर रही है, सौ दो सौ भैंस चर रही है, सौ दो सौ बकरी चर रही है, उसके बीच में ढाकर है, भैंसा है, बोतू है, लेकिन जब तक उसका प्रकृति प्राकृतिक स्वभाव नहीं बनेगा तब तक वो भैंसा भैंसी के निकट जा नहीं सकता है, ढाकर गाय के निकट जा नहीं सकती है, अब बोतू बकरी के निकट जा, लेकिन मनुष्य वहां भी इन प्राणी से शैतानी में जी रहा है। मनुष्य का एक भी गुण इंसानियत वाला दिखाई नहीं दे रहा है। इस सारे कुकर्म पर मनुष्य उतारू है और अपने को और भेष बना बना करके, लाल कुर्ता पहन के, पीला कुर्ता पहन के, हरा कुर्ता पहन के, काला कुर्ता पहन के, दाढ़ी झोटा बढ़ा करके, चंदन फटाका करके, कंठी भी बांध करके, अरबन को पिन पहन करके, हाथ में चिवटा कमंडल ले करके और ये दुनिया वालों को दिखा रहा है कि देखो हम धार्मिक प्राणी हैं, हम धर्म करने वाले लोग।
लेकिन भेष से कोई धार्मिक नहीं हो सकता है। साहेब कबीर ने कहा, भेष देख मत भूलिए, पूछ लीजिए ज्ञान, अब बिना कसौटी होत नहीं कंचन की पहचान। बंधुओं, आज तक हम लोग पैंसठ बरस का उम्र बीत रहा है, आज तक हम लोग मंदिर के मुंह नहीं देखे हैं। क्यों? इंसान बन के जी रहे हैं। शैतान बनते तब तो मंदिर का तलाश करते, डंटी मारते, दलाली खाते, घूस खाते, दूध में पानी मिलाते, आटा में चोकर मिलाते, घी में डलडा मिलाते, मांस खाते, मछली खाते, सारा कुकर्म करते। तब तो बिना मंदिर गए उपाय नहीं था पाप कटाने के लिए। अब एको को पापे कर्म नहीं हम लोग करते हैं। कहा तो चाय तक नहीं पीते हैं हम लोग, गुरु जी का आदेश का पालन है, चाय नहीं पीते हैं। अब मांस मछली या तारी दारू गांजा भांग बीड़ी सिगरेट या पान सुपारी या शिखर पराग तो अलग रहे, आज तक एक चींटी को नहीं मारे हैं जान करके। अब परोक्ष रूप से रास्ता चलने में जो पिचा जाए, मच्छर मर जाए, उसका गारंटी मेरे पास नहीं है, लेकिन जान करके आज तक एक चींटी को नहीं मारे, आज तक किसी का चोरी नहीं, दलाली नहीं, बेईमानी नहीं, घूसखोरी नहीं, किसी जीव का हत्या नहीं, किसी के साथ बलात्कार नहीं, तो हम मंदिर क्यों जाएं? मंदिर का आवश्यकता हमको नहीं बुझा रहा है। आप भी, आप भी जिस दिन से अपने सही मार्ग पर आ जाएंगे, सही कर्म आपका हो जाएगा, जिस दिन से मंदिर जाना आप भी भूल जाएंगे और भगवान का नाम लेना आप भी भूल जाएंगे।